नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का स्वागत है एनडीसी निःशुल्क क्लासेस में। तो अपनी जो क्लासेस हैं उसके लिए आप देख सकते हैं कि लगातार जो कारवां था वो 38 तक पहुंच चुका है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप लोगों की जो नियमितता है उस समय जब अधिकांश जो स्टूडेंट्स हैं वो सिर्फ दिनचर्या में व्यस्त हैं, सुबह उठना, खाना पीना, घूमना, काम कर देना कुछ करके और फिर रात को सो जाना, इसी दिनचर्या में व्यस्त है। उस समय आप जो नियमित रहकर क्रमबद्ध अध्ययन कर रहे हो वो बेकार नहीं जाएगी, ये आप निश्चिंत रहें। और सबसे अच्छी बात है बहुत से नए स्टूडेंट जुड़ रहे हैं, वो भी रेगुलर होने का प्रयास कर रहे हैं। तो कई बार कमेंट देखते हैं तो बोलते हैं सर हमारी पहली क्लास है पर अच्छा लग रहा है। दूसरा जो एक्यूरेसी है और यूँ कह सकता हूँ कि जो अच्छी क्लासेज है या नहीं है इसका कैसे पता चले, तो उसका भी पता चल रहा है कि लगभग हंड्रेड परसेंट गुड रिजल्ट आ रहा है कि नहीं, बहुत शानदार तरीके से यूट्यूब पे जो क्लासेस करवाई जा रही है, ऐसी क्लासेस आपको यूट्यूब पे ऐसी नहीं मिली, ऐसा स्टूडेंट्स का कहना है, मेरा कहना नहीं। ये क्लासेस आपके असिस्टेंट प्रोफेसर, जून नेट के जब भी एग्जाम होगा, 2nd Grade का, स्कूल व्याख्याता, K V S, N V S, D S S B P, सबके लिए उपयोगी है। इसके अलावा आपने एक न्यूज़ आज और सुनी होगी, और वो क्या थी कि लगभग पच्चीस हज़ार प्लस फर्स्ट ग्रेड और पच्चीस हज़ार प्लस 2nd Grade जो सीटें हैं वो नवसृजित पदों में खाली हैं, और वैकेंसी तो आएगी, आज नहीं तो कल आएगी, और बहुत अच्छी वैकेंसी आएगी। तो उस ये जो तैयारी है ना, ये आपके जब लोग तैयारी स्टार्ट करेंगे तब आप रिवीजन कर रहे होंगे, बहुत अच्छी चलेगी, निश्चिंत रहें। और मैंने आपको जैसे पहले भी बोल रखा है, इधर आधुनिक काल कंप्लीट हुआ, उधर हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन पर भी टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो जाएगी, जिसका शेड्यूल मैंने आपको बता दिया था। साथ ही आपके यहाँ पर भी जो है वो, जैसे ऐप के अंदर दो चार पांच टेस्ट हो जाएंगे, उसके बाद साहित्य की प्रश्नोत्तरी भी हम यहाँ पर स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पर साहित्य के प्रश्नोत्तरी कब स्टार्ट करेंगे? जब गद्य विधाएं भी कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद स्टार्ट करेंगे। अभी आधुनिक काल कंप्लीट होने के बाद हम ऐप पर टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर देंगे। तो आपके लिए स्टेप बाय स्टेप जो मैं सीढ़ी चढ़ रहा हूँ उस, उसका आपको भी फायदा मिलेगा और आप इस बात को महसूस भी कर रहे होंगे। तो आज हमारी जो क्लास है वो प्रगतिवाद को लेकर है, और प्रगतिवाद के बारे में आपने सुना भी है कि ये एक ऐसा समय था, ये एक ऐसा काल था, हालांकि सुमित्रानंदन, सुमित्रानंदन जो पंत हैं वो तो ये कहते हैं कि ये तो छायावाद की एक शाखा है। छायावाद की क्या है? शाखा है। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं छायावाद में भी जागरण था और ये जो शाखा जो प्रगतिवाद है इसमें भी जागरण ही तो हुआ था। जागरण के अलावा इसमें था क्या, है ना? क्योंकि दोनों में ही जागरण का उदात्त संदेश है। दोनों में ही क्या जागरण? छायावाद में मानवीय जागरण था, कैसा जागरण था छायावाद में? मान, यानी मानवीय भावनाओं की जागृति थी, जबकि प्रगतिवाद में लोक जागरण था। दोनों में ही जागरण का स्वर आपको देखने को मिलता है। एक में मानवीय जागरण था, मानवीय भावनाएं जो है जागृत होकर हमारे समक्ष आ रही थी, और दूसरे में लोक जागरण था। लोक जागरण मतलब अधिक से अधिक, अधिक से अधिक लोगों का अधिक से अधिक हित होने का जो सिद्धांत या करने का सिद्धांत जो है वो प्रगतिवाद देता है। प्रगतिवाद क्या कहता है कि अधिक, अधिकाधिक, मैं यूं लिखूंगा संधि करके, अधिकाधिक लोगों का, अधिकाधिक लोगों का अधिकाधिक, अधिकाधिक लाभ हो। ये इस सिद्धांत पर काम करता है। ये इसका सिद्धांत है कि अधिकाधिक सिद्धांत किस पे काम करता है? अधिकाधिक, ये सिद्धांत कि अधिकाधिक लोगों का अधिक से अधिक क्या हो, लाभ हो, इसी पर ये काम करता है। ये नगेंद्र प्रगतिवाद के बारे में बहुत अच्छी परिभाषा देते हैं कि प्रगतिवाद जो है, प्रगतिवाद जो है वो क्या है? वो है साम्यवाद के पोषक, साम्यवाद के पोषक और पूंजीवाद के शत्रु। ये परिभाषा आपको आगे लिखी हुई मिल जाएगी, पूंजीवाद का शत्रु। ये बात कौन कहता है? डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कि साम्यवाद का पोषक है और पूंजीवाद का शत्रु। ये बात कहते कौन है? नगेंद्र। ये बात आगे लिखी हुई है नोट्स के अंदर और क्लास में भी लिखी हुई है, आपको पता चल जाए। तो प्रगतिवाद का जो सबसे उसके बाद है कि समय 1936 से कब तक माना जाता है। एक प्रश्न ये आता है कि प्रगतिवाद का समय तो 1936 से लेकर 1943 तक का जो समय है वो माना जाता है प्रगतिवाद का। 36 से लेकर 43 तक का समय माना जाता है, 36 से लेकर 43 तक, ठीक है। राजनीति के क्षेत्र में जो विचारधारा साम्यवाद या मार्क्सवाद के नाम से जानी जाती है, कार्ल मार्क्स का सिद्धांत वगैरह हम पढ़ते हैं, हालांकि चलो कार्ल मार्क्स वगैरह ने अच्छा लिखा, लेकिन इन विदेशी, चाहे मार्क्स हो चाहे लेनिन हो, इन लोगों की मुझे एक बात बहुत बुरी लगती है, एक बात बहुत बुरी लगती है कि इन लोगों ने जब हिंदू धर्म पे कमेंट किए, है ना, वैदिक धर्म पे, सनातन धर्म पे जब कमेंट किए, तो सबसे बड़ी बात बुरी ये लगती है, और हम लोगों ने क्या इनको विद्वान समझकर एक्सेप्ट कर लिया, तो ये चीज थोड़ी बुरी लगती है कि आप लोगों ने हमारे ग्रंथ पढ़े नहीं, आप लोगों ने हमारी संस्कृत पढ़ी नहीं, आप लोगों ने हमारे जितने भी जो देववाणियां हैं उनको नहीं पढ़ी, और फिर हमारे धर्म पर कमेंट करते हो, और हमारे में से ही लोग जो है उस बात को मानते हैं, अरे मार्क्स ने ऐसा कहा था। तो मार्क्स ने कब देखा था?
मार्क्स ने कब हमारे ग्रंथों को पढ़ा? मैं कई बार देखता हूं, आप गीता, आप सबने गीता पढ़ी होगी, है ना। गीता के अंदर 18 अध्याय आप सभी को ज्ञात होगा, और शायद पहले, पहले अध्याय का पहला श्लोक है, धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युत्स्व मामका पांडव श्रेय किम कुर्वत धनंजय। इसी तरह से 12वें अध्याय का प्रथम श्लोक है, एवं सततयुक्ता ये भक्तास्त्वं पर्युपासते ये चापक्षरम अव्यक्तम तेषाम के योगवित्तमा। दूसरा श्लोक है, मय्यावेश्य मनोये मां नित्य युक्ता उपासते श्रद्धया पर्योपेतास्ते में युक्त तमा मता। छठा श्लोक है, ये तो सर्वाणी कर्माणि मयि सन्निश्य मत्परा अनन्य येनेव योगेन मा ध्यायायंत उपासते। आप सातवां अध्याय पढ़ो, पंद्रहवां अध्याय पढ़ो, तथा पदम तत्परिमार्गत्यम यस्मिन्नक्ता, इस प्रकार से मैं थोड़ा कहीं बहुत पहले पढ़ी हुई। आप गीता पढ़ेंगे, उसका हिंदी अर्थ देखेंगे, कहीं पर भी न ऊंच नीच, न किसी दूसरे धर्म को गाली, कहीं कुछ नहीं। सिर्फ और सिर्फ गीता एक चीज का संदेश देती है, कर्म का संदेश। जो व्यक्ति कर्म कर रहा है वो सफल होगा ही होगा। विवेकानंद ने क्या सिद्धांत दिया? कर्म का संदेश, कर्म किए जा। पुस्तकों को विवेकानंद ने, आ, आप नोटिस के लिए, विवेकानंद ने भी कहा कि मैं ग्रंथों से भी ज्यादा मैदान में जो फुटबॉल खेलने वाले लड़कों उसको श्रेष्ठ समझता हूं। अगर एक हाथ में ग्रंथ है, एक हाथ में फुटबॉल है, तो मैं युवाओं से कहूंगा फुटबॉल खेलो। यानी क्या कहा? कर्म करो, क्योंकि इस ग्रंथ में आप पढ़ोगे क्या? कर्म के बारे में पढ़ोगे तो आप पहले से ही कर्म करो। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी क्या कहते हैं? कर्म, पुस्तक, पुस्तकें आपको वो दे सकती है जो आपको और कोई नहीं दे सकता। तो हर व्यक्ति जो हर विद्वान है उसका संदेश आप कड़ी से बंधी हुई एक ही, और हम मानते हैं कि इनको, इन लोगों को मानते हैं। तो आप कभी भी देख लीजिए, अभी भीमराव अंबेडकर जयंती गई, उस उनके भी आप नोटिस कीजिए क्या संदेश दिया है। किताबों से प्रेम करो, किताबों को पढ़ो, ज्ञान अर्जित करो। यही चीज होती है महापुरुषों की अच्छी बातें याद रखी जाती है, महापुरुषों के नाम पर लड़ा नहीं जाता। लेकिन जब हमारे महापुरुष इतने, जयशंकर प्रसाद हो, चाहे निराला हो, चाहे नागार्जुन हो, हम आगे और भी पढ़ेंगे, सब एक ही संदेश देते हैं, कर्म किए जा, फल की इच्छा मत कर, फल अवश्य मिलेगा। क्यों कहते हैं ये डायरेक्ट सीधा इतना दावे के साथ कैसे कहते हैं कर्म किए जा फल की इच्छा मत कर? क्योंकि ये पता है, हर विद्वान को पता है कि कर्म का फल, कर्म का फल ही मिलता है, कर्म कभी निष्फल नहीं होता। क्यों? क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं कि रेत के टीलों पर चढ़ोगे तो वो वापस आपकी उधारी उतार देगा, इसलिए कर्म। अब आज एक फोन आया था मैडम का, और मैं काफी दिनों से सोच रहा था आप लोगों से ये बात बोलने के लिए। अक्सर हम लोग बोलते हैं कि सर जो हैं पढ़ने में मन ही नहीं लगता, सर याद नहीं होता। समस्या है कि नहीं आपकी? सर पीछे वाला भूलते जा रहे हैं, तीन प्रॉब्लम होती है। सर हम पढ़ते हैं याद नहीं होता, पढ़ने में मन नहीं लगता, पीछे वाला भूलते जा रहे हैं। इसके पीछे दिक्कत क्या आ रही है? सबसे पहले याद रखें, लक्ष्य निर्धारित कीजिए।
अगर आप अपना लक्ष्य निर्धारित करोगे तो सफर का आनंद आएगा। आपको पता ही नहीं है कि आपको जाना कहाँ है, तो फिर आप सोच के देखिए आपका चलने में मन कैसे करेगा। आपको क्या तय करना है, मुझे फर्स्ट ग्रेड निकालनी है, चाहे एक साल बाद आए, दो साल बाद आए, तीन साल बाद आए, मुझे तो फर्स्ट ग्रेड निकालनी है, SCHOOL LECTURER बनना ही है, ये है मेरा लक्ष्य। अब मुझे बस तैयारी करनी है जब तक पेपर नहीं हो जाए, ठीक है। अब लक्ष्य निर्धारित है नहीं। अब मान लो मुझे कहीं जाना है, मुझे जैसे, अ, कश्मीर जाना है, मुझे जम्मू जाना है, तो मैं कब तक सफर करूंगा? जब तक मैं जम्मू पहुंच ना जाऊं, और तब तक मुझे सफर में आनंद भी आएगा। तो जिनका लक्ष्य ही निर्धारित नहीं होता उनका पढ़ने में एक तो मन नहीं लगता। वो क्लास में आएंगे, दो मिनट देखेंगे मुझे कि हाँ गुरुजी पढ़ा रहे, सर बहुत बढ़िया पढ़ा रहे, thank you so much, यूं करके चले जाएंगे, क्योंकि वो लक्ष्य निर्धारित नहीं है। और वहीं आपका लक्ष्य निर्धारित है ना, तो आपका पढ़ने का मन लगेगा कि नहीं यार ये टॉपिक मैं कर लेता हूँ। यही चीज अंतर है। जो एग्जाम के समय आप सोचते हो वो आज सोचोगे तो एग्जाम के समय ये सोचोगे कि मैं और अच्छे मार्क्स कैसे लेकर आऊं। निर्धारित याद करते हैं भूल जाता है, ये माना याद करते हैं सर भूलने लगते हैं, it's okay. संसार का एक बहुत बड़ी औषधि है कर, वो कहते हैं ना कि बार बार रिवीजन, घोड़ो वड़े पान सड़े विद्या बीसर जाए, रोटो जड़े अंगार में कहो चेला किणवाए। तो इस दोहे में भी बोला गया है कि घोड़ो वड़े पान सड़े विद्या बीसर जाए, मतलब विद्या भूल रहे हैं सर, याद नहीं रहता, विद्या भूल रहे हैं। तो ये तो विद्वानों ने भी कहा है कि विद्या कभी भी एक आदमी के पास लंबे समय तक टिकती नहीं है, बजाय कब तक, जब तक वो रिवीजन नहीं करे। फेरना फेरना पड़ता है, तो आपको रिवीजन करना पड़ेगा। आपने अब तक जितना पढ़ लिया, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल तक पढ़ लिया, तो आप ऐसा नहीं, आज जिस दिन भी क्लास नहीं आती आपको पीछे वाला रिवीजन कर लेना चाहिए। आप अपने टाइम निर्धारित किया, आज मैं ना पूरे दिन में आदिकाल के रासों तक निर्धारित, सर होता ही नहीं है, तो भाई नहीं होता, इसीलिए तो हम लोग है ना आपके बारे में सोचते हैं कि हम आपकी टेस्ट सीरीज की व्यवस्था कर रहे हैं। मुझे पता है कि कम से कम इस लालच के बहाने ही पढ़ोगे, लेकिन पढ़ोगे तो याद सब होता है। आप रिवीजन करो, आप छोड़ दो, आप तो अपना कर्म पे ध्यान दो कि मुझे याद नहीं हो रहा रिवीजन करना, याद नहीं हो रहा रिवीजन करना, याद नहीं हो रहा रिवीजन करना, बस दिमाग में यही रखो, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं। मैं क्या है कि हिंदी का रह गया, आप भी हिंदी के वो बनोगे तो लंबा ही छिड़ जाता हूं फिर, है ना। चलिए, राजनीति के क्षेत्र में जो विचारधारा साम्यवाद या मार्क्सवाद के नाम से जानी जाती है, साहित्य के क्षेत्र में उसे हम बोलते हैं प्रगतिवाद। क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं प्रगतिवाद। प्रगतिवाद के आदि प्रवर्तक तो हैं कार्ल मार्क्स, क्योंकि हमने यहीं से ये चीज ग्रहण की है। लेकिन प्रगतिवाद मतलब साहित्य में प्रगतिवाद के जो प्रवर्तक हैं वो कहे जाते हैं सुमित्रानंदन पंत। इनको प्रगतिवाद का आदि प्रवर्तक, सॉरी प्रवर्तक कहा जाता है। लेकिन प्रगतिवाद के प्रतिनिधि कवि हैं वो हैं नागार्जुन। नागार्जुन जो हैं वो प्रगतिवाद के प्रतिनिधि कवि हैं। कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास, सोई उसके पास भैया सोई उसके पास। जो ये कविता नागार्जुन की है, जब आगे आएगी तब हम इसकी पंक्तियां देखेंगे। तो प्रतिनिधि कवि नागार्जुन है, जबकि सुमित्रानंदन पंत जिन्होंने ताज जैसी प्रगतिशील कविता लिखी वो इसके प्रवर्तक कहे जाते हैं। पंत ने कहा है, सुमित्रानंदन पंत कहते हैं कि प्रगतिवाद उपयोगितावाद का ही दूसरा नाम है। जितना जिसको जरूरत है उसको उतना ही मिले, अधिक से अधिक, अधिक से अधिक से अधिक लोगों का अधिक से अधिक लाभ हो। तो पंत कहते हैं उपयोग। अब ये बात आती है कि सर ये पंत की परिभाषा है क्या? बिल्कुल ये पंत की है, नंद दुलारे वाजपेयी की नहीं है। पहले मेरे नोट्स में नंद दुलारे वाजपेयी था, वो नहीं है। डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं प्रगतिवाद साम्यवाद का तो पोषक है और पूंजीवाद का शत्रु है। बिल्कुल ये कहता ही क्या है, पूंजीवादियों से छीन लो और गरीबों में बांट दो, कि एक का लाभ हो ये बर्दाश्त नहीं है, सबसे लेकर सब में बांट दो, अधिक से अधिक लोगों का लाभ हो। तो ऐसा ये मानता है नगेंद्र। डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं एक बात और, नगेंद्र कहते हैं ये भी, डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कि प्रगतिवाद समाजवाद की साहित्यिक अभिव्यक्ति है। ये जो प्रगतिवाद है, जो समाजवाद, राजनीति में जो समाजवाद है उसी की साहित्यिक रूपरेखा क्या है, साहित्यिक अभिव्यक्ति क्या है, प्रगतिवाद है। रामविलास शर्मा ने प्रगतिवाद के तीन जो कवि हैं मुख्य रूप से, एक तो त्रिलोचन, एक नागार्जुन और एक है केदारनाथ अग्रवाल। इनको ढाक के तीन पात कहकर पुकारा है। अगर आपसे पूछ लिया जाए प्रगतिवाद के प्रमुख तीन कवि कौन है, तो यही है रामविलास शर्मा के अनुसार नागार्जुन, केदारनाथ और केदारनाथ अग्रवाल और जो अपने त्रिलोचन, ये ढाक के तीन पात कहलाते हैं। कुछ लोग इस प्रगतिवाद को सामाजिक यथार्थवाद कहते हैं कि समाज में जो जैसा दिखाई दिया, जो यथार्थ समा, समाज में जो यथार्थ रूप से दिखाई दे रहा था उसी का वर्णन इन्होंने कर दिया। तो कुछ लोग इसे सामाजिक यथार्थवाद के नाम से पुकारते हैं। अब बात आता है प्रगतिवाद की समर्थक पत्रिका, तो वो रूपाब। रूपाब पत्रिका को प्रगतिवाद की समर्थक पत्रिकाओं में शामिल किया जाता है। क्या है इसमें, किस प्रकार का साहित्य रचा गया, किस प्रकार का काव्य रचना गया? तो जो मजदूर वर्ग, जो दलित वर्ग, जो कृषक वर्ग को ध्यान में रखकर साहित्य, जो साहित्य हिंदी में रचा गया उसे ही प्रगतिवादी काव्य। मजदूरों पर, दलितों पर, कृषक वर्ग की जो समस्याएं थी, अब इसका मतलब यह नहीं है कि दलित वर्ग पर अत्याचार बहुत ज्यादा होते थे, मजदूर वर्ग का अत्याचार शोषण बहुत होता था, कृषक वर्ग। बात यह है कि संसार में जो तुम ये जातियां मान के बैठे हो, हिंदू मुसलमान फलाना ढेमका वगैरह वगैरह, मैं दो ही जाति मानता हूं। आप कहोगे सर ये बातें कहनी आसान है, देखो ये मानते हैं दो ही जाति है, अमीर और गरीब। एक वो जो अमीर है, एक वो जो गरीब है, बस दो ही जातियां।
है ना, ये मान के चलो। अगर हम उपजातियों में भी आ जाएं तो क्या जो समाज के, जैसे चाहे मैं चारण समाज से हूँ, कोई राजपूत समाज से हैं, कोई जो समाज के जो करोड़पति होते हैं, क्या कभी अपने ही समाज के जो दबे कुचले वर्ग हैं, क्या उनके घर पे कभी जाके देखते हैं वो कैसे रह रहे हैं? क्या कभी उनकी जाकर हेल्प करते हैं कि हमारे जो हमारे समाज के जो बच्चे हैं वो बहुत दबे कुचले हैं, इनके पढ़ाने के लिए शिक्षा की व्यवस्था करता हूँ। बात बताऊँ तो आप किस किसको लेकर बैठे हो? दो ही जातियां, अमीर और गरीब। गरीब वो जो हमेशा अमीरों को कोसता रहता है, अमीर वो जो गरीबों के अपने जूते की नोक पर रखता है। तो आप इस काल में ये प्रगतिवाद अच्छा है, बुरा नहीं है, ध्यान रखना। कोई कह दो सर आप इसके विरोधी लग रहे हो, नहीं, ये बहुत अच्छा है। इसमें बताया कि दबा कुचला वर्ग जो प्रतिभावान होते हुए भी हमेशा जो है वो ठोकर पे रहा है, उस वर्ग की जो उस वर्ग के बारे में बताया गया। अभी हम पढ़ेंगे इसमें सुमित्रा नंदन पंत की जो किसान कविता है, उसमें उन्होंने किसान की सोच भी बताई है। खैर पैर की जूती जोरू एक नहीं दूसरी आती। यह क्या बताया कि गांव की मानसिकता क्या है स्त्री को लेकर। खैर पैर की जूती यानी स्त्री को क्या। अब देखिए, ये आप साहित्य को तुलनात्मक दृष्टि से पढ़ने का पक्षपाती इंसान हूं, भेदभाव नहीं करता, ध्यान से समझना। तुलसीदास की जो पंक्ति है ढोल गवार पशु शूद्र वाली, है ना, जबकि अब आजकल सुनने में आ रहा है उसका नवीन इस प्रकार है कि वो पंक्ति इस प्रकार से थी, ढोल गवार शूद्र पशु रारी सकल ताड़ना। लेकिन समाज में वैमनस्य बढ़ाने के लिए पंक्तियां भी चेंज हो गई और साहित्य में परिवर्तन होता है। जैसे अपने प्रति वो पंक्तियां थी आठ वास चौबीस गज अंगुलष्ट प्रमाण ऊपर बैठो गोरी ता, है ना, ता ऊपर बैठो गोरी मत चूके चौहान। तो उसमें आठ बांस हम बांस लेते थे कि बांस, फिर आठ बांस और चौबीस गज। अब जब हम पीएचडी के दौरान पीएचडी के दौरान जब हम एमडीएसयू में शोधार्थी थे तो वहाँ दिल्ली के एक प्रोफेसर साहब आए हुए थे, उन्होंने बताया इसका अर्थ है कि चंद्रबरदाई कहते हैं कि आठ वास या जो भी चार वास जो भी बोलते हो कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, जो दोहा है मैं बता रहा हूँ, है ना। तो कि आठ वास यानी दिशाएं कितनी होती है, आठ, वैसे दिशाएं सोलह होती है, वैसे दिशाएं चार होती है, तो इससे कोई फर्क नहीं होता कि आठ वास है ना, आठ वास यानी आठ वास चौबीस के आठों दिशाओं में ये सर्वविदित है। चौबीस गज कि पृथ्वीराज चौहान जो है, आठ वास चौबीस, पृथ्वीराज चौहान में चौबीस हाथियों जितना बल है। आठ वास चौबीस गज अंगुलष्ट प्रमाण, और इस बात के प्रमाण मेरी अंगुलियां हैं। तो अब देखो अर्थ चेंज हो गया। सेम ऐसे ही तुलसीदास की आलोचना होती आई है कि तुलसीदास नारी विरोधी है, नारी विरोधी है, जबकि तुलसीदास बिल्कुल नारी विरोधी नहीं। अगर तुलसीदास को आप नारी विरोधी कहते हो तो फिर सुमित्रा नंदन पंत की जो कविता है उसमें वो कहते हैं खैर पैर की जूती जोरू एक नहीं दूसरे। क्या सुमित्रा नंदन पंत स्त्री के विरोधी है, नारी के विरोधी है? नहीं है बिल्कुल। उन्होंने तो उस तात्कालीन समाज, ये क्या है, सामाजिक यथार्थवाद है, उन्होंने तो तात्कालीन समाज की मनोदशा बताई है कि उस समय समाज के अंदर लोगों की ये भावना थी और आपने तुलसीदास मैंने जब पढ़ाया था, मैंने आपको एक बात की थी कि ये एकमात्र कवि थे जिन्होंने आ, समाज के राजनीतिक और आर्थिक पक्ष को भी सामने रखा। आर्थिक पक्ष कौन सा? दारिद्र दसानन दबाई दु निधीन बंधु दुरित दहम सन तुलसी हाहाकारी, यानी गरीबी रूपी गरीबी को तुलसीदास जी ने समाज की गरीबी को सामने रखा था कि समाज में कितने गरीब लोग हैं, और उसे गरीबी रूपी रावण ने बस थोड़ा उपमेय उपमान करके रूपक कर दिया कि गरीबी रूपी रावण ने उसे जो है अपने सिकंजे में दबा रखा है, प्रभु आप उनका कल्याण करो। तो उन्होंने तो राजनीति और सामाजिक आर्थिक स्थिति सामने रखी थी। सुमित्रा नंदन पंत ने भी तो यही कहा था, समाज की स्थिति थी, लोगों की सोच थी, खैर पैर की स्त्री तो पैर की जूती के समान, लेकिन क्या वास्तव नहीं, सुमित्रानंदन पंत इतने बड़े आदमी, उनकी बहुत सोच उत्कृष्ट थी स्त्री को लेकर, लेकिन हम लोगों ने क्या कर दिया, हम लोगों ने व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाला ज्ञान ग्रहण कर लिया और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी सिर्फ और सिर्फ खराब कर दी। तो प्रगतिवादी काव्य लिखा गया, मजदूर वर्ग, दलित वर्ग और कृषक वर्ग को लेकर लिखा गया। पंत का जो रूपा पत्र था 1938 प्रगतिशील विचारधारा का पत्र माना जाता है, यानी इस ये एक तरह से क्रांतिकारी पत्र था 1938 में आने वाला, जो आ, मतलब यूं मान लीजिए प्रगतिशील, जिसमें ऐसी रचनाएं छपी जो वास्तव में प्रगतिशील थी, जिसमें मजदूर वर्ग, किसान वर्ग और शोषित वर्ग को लेकर लिखा गया था। डॉक्टर बच्चन सिंह के अनुसार प्रगतिवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग 1942 में गजानन माधव मुक्तिबोध ने अपना एक लेख लिखा था, प्रगतिवाद एक दृष्टि। क्या नाम से लिखा था? प्रगतिवाद एक, यानी प्रगतिवाद शब्द का सबसे पहला प्रयोग किसने किया, तो वो किया था मुक्तिबोध ने, प्रयोगवाद प्रगतिवाद एक दृष्टि इसमें किया था। और इसमें प्रगतिवाद के भी दो तीन रूप दे, देखने को मिलते हैं, लेकिन मुक्तिबोध जो थे इसके सैनिक रूप के पक्षपाती थे, यानी छीनो और बांट दो, छीनो और बांट दो। हमारी इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री में ऐसी पिक्चरें भी बहुत हुई है जहां पर अच्छे डाकू बताए गए हैं, अच्छे डाकू बताए गए हैं जो गांव के सेठों से, मुनीमों से छीनते हैं, है ना, और सामंतों से छीनते हैं और गरीब जनता में बांटते हैं। तो उस टाइप से इन्होंने इसके सैनिक रूप का भी उल्लेख किया है। मैं एक बात बता दूं, मैं खुद जब आपको समझा, आप लोगों को मेरा पढ़ाना बहुत अच्छा लग रहा है और कुछ लोग व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं, कुछ लोग यूट्यूब पे, लेकिन मैं खुद इस चीज़ को लेकर कई बार सोचता हूं कि मैं जितना अच्छे से आपको समझा पा रहा हूं आज की डेट में, जब मैं पढ़ता था उस वक्त शायद मैंने इतनी ढंग से कभी साहित्य को नहीं समझा था, तब मुझे इतना साहित्य नहीं आता था बिल्कुल। मैं तो बस यूँ समझ लीजिए कि हाँ रट लेता था, मुक्तिबोध ने इसके सैनिक रूप का उल्लेख किया, तब भी मेरा सिलेक्शन हो गया था। तो आप लोगों का सिलेक्शन निश्चित होगा, ये आस ही बहुत है। एक बार आंखें बंद करके दिल पे हाथ रख के सोच लीजिए कि हाँ मैं भी सेलेक्ट होकर रहूंगा। और कहते हैं कि जब कई बार हम मतलब इस प्रकार से भावनाओं में आकर और दिल से सोचते हैं कि मैं भी सिलेक्शन लेकर रहूंगा अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने माता पिता का सपना पूरा करने के लिए, और उस वक्त अगर आंखों में आंसू आ जाए तो यकीनन प्रार्थना जहां पहुंचनी है वहां पहुंच चुकी है। तो प्रार्थना वहां पहुंच, जहां पहुंचनी थी वहां पहुंच चुकी है।
तो हिम्मत रखें, धैर्य है ना। आपने वो पंक्तियां जो बताई थी रामधारी सिंह दिनकर वाली, जो है ना, क्या कौन सी, कि और अधिक ले, और अधिक ले जांच देवता इतना क्रूर नहीं है, और अधिक ले जांच देवता इतना क्रूर नहीं है, थक कर बैठ गए क्या भाई मंजिल दूर नहीं। देवता इतना क्रूर नहीं है कि वो हमारी जांच पे जांच लेता जाएगा, नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। वो हमारे, वो हमारी परीक्षा जरूर लेता है, लेकिन वो परिणाम देता जरूर है, याद रखें। अच्छा, आप लोग सो आपने कभी सुना होगा Whatsapp पे स्टेटस वगैरह देखें, लोग कहते हैं कि कर्म लौट कर आते हैं, अच्छे करोगे तो अच्छे लौट कर आएंगे, बुरे करोगे तो, तो इसका मतलब कर्म का फल मिलता है ना। तो तुम पढ़ो ना यार, जब तुम्हें पता है कि कर्म का फल मिलता है तो अच्छा करो, पढ़ो, रात दिन पढ़ो, जी जान लगा दो, चार घंटे की जगह पांच घंटे कर दो, पढ़ो, फल तो मिलना है, एक दिन अच्छा मिलेगा। बस यही सोच के काम करो। मैं भी यही सोच के करता हूँ और मिल रहा है। मैं आपको छोटा सा उदाहरण दिखा दूँ। जब यूट्यूब अभी एट प्रेजेंट लगभग सब चैनल पर बहुत कम वीडियोस वगैरह आते हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी आपको रेगुलर क्लासेस देख रहा हूँ, उसका फल देख रही है। आप लोगों को लगा अच्छा कि सर यहाँ ये वो जगह है, ये वो प्लेटफॉर्म है जहाँ हम हिंदी अपनी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। मुझे फल मिल रहा है। मैं आप कितने नए स्टूडेंट्स से जुड़ता हूँ, रोज़ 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 नए स्टूडेंट्स आते हैं, और एक समय आएगा यही वीडियो जो है एक लाख से पार व्यूज़ होंगे इस पर, आप देखोगे भी कि हाँ सर ने उस दिन कहा था। क्यों होगा? क्योंकि अच्छा ही है, लौट के तो आएगी, बुराई और अच्छाई दोनों लौट के आती है। तुम तो पढ़ो, बाकी होता रहेगा। प्रगतिवादी आंदोलन का संक्षिप्त परिचय पढ़ाते हैं आपको थोड़ा सा। आपने किताबों में पढ़ा होगा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो हेनरी बारबुज के प्रयासों से 1935 ईस्वी में फ्रांस की राजधानी पेरिस में एक प्रगतिशील लेखकों का संगठित करने का एक प्रयास हुआ था। हुआ कहाँ था? फ्रांस की राजधानी पेरिस में। किसने प्रयास किए? हेनरी बारबूज ने। प्रगतिशील लेखकों को संगठित करने का एक सम्मेलन हुआ। इन प्रयासों में सर्वप्रथम 1935 में ई एम फोर्स्टर, फोर्स्टर की अध्यक्षता में progressive right writers writers association नामक एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था का प्रथम अधिवेशन हुआ था। हमें इतना डीप नहीं पूछेंगे, नेट में कोई पूछ ले तो पूछ ले। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना 1935 में हुई थी, लेकिन भारत में नहीं हुई थी, हुई तो 1935 में ही थी। ये रही प्रगतिशील राइट्स एसोसिएशन, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना उन्नीस सौ, लेकिन भारत में मुकुल राज आनंद, मुल्क राज लिखा हुआ मिलता है कहीं कहीं मुकुल राज आनंद और सज्जाद जहीर के प्रयासों से 1936 में लंदन में भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ, अब की बार Indian progressive rights writers association यानी भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना की गई और भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अध्यक्ष बनाया मुंशी प्रेमचंद को।
और ये सम्मेलन हुआ था लखनऊ में। बनाया किसको? मुंशी प्रेमचंद। और मुंशी प्रेमचंद को ये यूं मान लीजिए कि दुर्भाग्य था कि इस संघ के अध्यक्ष बने। बोला कैसे? 1936 में ही मुंशी प्रेमचंद का निधन हो गया। मुंशी प्रेमचंद वो जो मसीहजीवी थे, कभी आ, भी कोई पुरस्कार नहीं मिला, क्योंकि वो अपने ये रोजी रोटी थी लिखना उनका। ये अध्यक्षता में कवि सम्मेलनों वगैरह में इतना कभी जाते हुए नहीं देखा, लेकिन पहली बार बने थे शायद किसी संघ के अध्यक्ष, और उसी साल उनका जो है इंतकाल हो गया प्रेमचंद जी का। लेकिन इस सम्मेलन में प्रेमचंद जी का एक कथन था, और वही मैथिली शरण। अब देखो विद्वानों की बातें कितनी सेम होती है, विद्वान कितना समान सोचते हैं, बताता हूं। साहित्य केवल मनोरंजन की वस्तु नहीं, बल्कि उसका लक्ष्य समाज हित होना चाहिए। मुंशी प्रेमचंद क्या कहते हैं कि साहित्य केवल मनोरंजन की वस्तु नहीं है, समाज का हित जिससे हो रहा है वो साहित्य। ध्यान रखना, 1936 में ये बात कही। कब कही? 1936। पीछे चलिए आप, आदिकाल अमीर खुसरो। अमीर खुसरो के साहित्य का क्या उद्देश्य था? केवल मनोरंजन नहीं, बल्कि उसमें उपदेशात्मकता होनी चाहिए। सोच के देखना, अमीर खुसरो कहां बैठा है, किस काल में बात कर रहे हैं हम, है ना? ये 1936 की बात है। <clears throat> उपदेशात्मक, उनके साहित्य का उद्देश्य मनोरंजन के साथ साथ उपदेशात्मकता। आगे आइए, <clears throat> Maithili Sharan गुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी, केवल मनोरंजन साहित्य का मर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी कर्म होना चाहिए। केवल मनोरंजन साहित्य का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। है कि नहीं? सब विद्वान एक ही बात कहते हैं। मैं यही तो बोलता हूं, लोग विद्वानों के नाम पर लड़ते हैं, लोग देवताओं के नाम पर लड़ते हैं, सबका एक ही कहना है, सबका एक कहना है। हर विद्वान की सोच एक जैसी है, तभी तो वो विद्वान है। महात्मा गांधी हो, भगत सिंह हो, चंद्रशेखर आजाद हो, सुभाष चंद्र बोस हो, वल्लभ भाई पटेल हो, या फिर भीमराव अंबेडकर हो, चाहे जयनारायण व्यास हो, लाल बहादुर शास्त्री हो, आप सब विद्वानों की सोच एक ही है, लेकिन इनके नाम पर लड़ते हैं। साहित्य पढ़ रहे हो ना, चलो दुनिया को नहीं सुधार सकते, मैं और आप नहीं सुधार सकते, लेकिन खुद को तो सुधार सकते हैं साहित्य पढ़कर कि यार वास्तव में क्या चीज है। भगवान करे, मैं प्रार्थना करता हूं आप सबका सिलेक्शन हो, आप सिलेक्शन नहीं मतलब आप कामयाब इंसान बनो। मैं केवल नौकरी जीवन में सब कुछ नहीं होता, आप कामयाब बनो। अगर मैं जॉब नहीं लगता तो भी मैं आपको पढ़ाता, बस मैं ये मानता हूँ, क्योंकि मैंने अपना ऑक्यूपेशन यही बना लिया कि मुझे टीचिंग पसंद है। आप जिंदगी में जहाँ कामयाब हो, चाहे कुछ भी बनो, एक्स वाई जेड, सबके भाग्य में अलग अलग जॉब लिखी हुई होती है, ठीक है। आपके भाग्य में हो सकता है आपका मन चाह मिले, मेहनत कभी खराब नहीं जाए। जिस दिन भी कामयाब हो जाओ, महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, नागार्जुन, इनको पढ़ना जरूर।
संसार में आए सीधे चले गए केवल नौकरी के लालच में, ये कोई मतलब नहीं है। पढ़ना जरूर। घर में जो दसवीं पास होते हैं ना, वो भी अच्छी, मेरे घर में परिवार में दसवीं पास हैं, कोई आठवीं पास है, लेकिन वो अच्छी अच्छी किताबें पढ़ते हैं और उनसे जब सुनते हैं ना तो सोचते हैं अरे यार इन किताबों में इतना बढ़िया है, पढ़ना जरूर जीवन में। आइए, रविंद्रनाथ टैगोर को 1938 में इसका अध्यक्ष बनाया गया था। भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ का प्रथम घोषणा पत्र लंदन में तैयार हुआ था, जिसका सारांश प्रेमचंद ने हंस पत्रिका में छापा था। तो ये प्रश्न बन जाता है कि भारतीय प्रगति प्रगतिशील संघ का प्रथम घोषणा पत्र जो लंदन में तैयार, उसका सारांश किसमें छपा? तो प्रेमचंद की हंस पत्रिका में। अब वही किसी भी काल को समझना है तो उसकी विशेषताएं समझ लो कि इसमें है क्या। सबसे पहले मार्क्सवाद व साम्यवाद का समर्थन वो तो करेगी, वो तो करेगी मार्क्सवाद का साम्यवाद का समर्थन, क्योंकि इसको पूंजीवाद से नफरत है और पूंजीवाद से छीन कर ये बांटना चाहता है। शोषक वर्ग का विरोध, बिल्कुल पूंजीवादी तो शोषक है, समाज का शोषण कर रहा है, शोषक वर्ग का विरोध करते हैं और शोषितों के प्रति सहानुभूति, बिल्कुल कृषक वर्ग, दलित वर्ग, मजदूर वर्ग के प्रति सहानुभूति है, तो वो तो हमारे मन में भी है, वो तो छायावादियों के मन में भी थी, लेकिन उनका काव्य जो था वो आत्मानुभूति का था, वो अपने में ही मस्त रहते थे, जैसे नशे के अंदर बस लिख रहे हैं। विरह तो उनके लिए क्या था, नशा था, विरह में तो उन्हें आनंद आता था, तो वो अलग था। अच्छा, राष्ट्रीयता की भावना थी, हाँ ये पूंजीवाद से छीनकर शोषितों में बांटना चाहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इनमें राष्ट्रीयता की भावना नहीं है। आगे हम इस हम वो काल पढ़ने जा रहे हैं जिसमें नागार्जुन है और नागार्जुन ने जवाहरलाल नेहरू के सामने बैठकर जवाहरलाल नेहरू पर आरोप लगा दिए थे। जवाहरलाल नेहरू जो हमारे देश के प्रधानमंत्री थे, उनके सामने बैठकर उनके सामने उनकी आलोचनात्मक कविता पढ़ दी थी। आप यूट्यूब पे सर्च करके देखना, हम वो कवियों को पढ़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो देशभक्त भी थे। अगर किसी की आलोचना करने का यह मतलब नहीं है कि वो देशभक्त नहीं होते हैं, तो इनमें राष्ट्रीयता की भावना भी कूट कूट कर भरी हुई थी। आगे हम कवि पढ़ेंगे जब इनकी ऐसी रचनाओं के बारे में हम चर्चा करेंगे। जनपदीय और आंचलिक जीवन के चित्र, बिल्कुल यहां पर नागार्जुन वगैरह जो कवि हैं इनके काव्य में कहीं ना कहीं आंचलिकता का पुट मिलेगा, है ना, ढक्कन बाबा, है ना, आंचलिकता का पुट मिलेगा। और ये आपको पता है कि फणीश्वरनाथ रेणु और नागार्जुन ये कुछ आंचलिक कवि माने जाते हैं, लेकिन हिंदी में बहुत प्रसिद्ध है ये, लेकिन कहीं ना कहीं इनके काव्य में आपको आंचल, अंचल होता है क्या जी, क्षेत्र विशेष, क्षेत्र विशेष के जो लोकल शब्द हैं वो आते हैं। जैसे आंचलिकता का प्रभाव तो हम पर भी रहता है, हम पढ़ाते हैं। आपने जब मैं कई बार बोलता हूँ तो मैं यहाँ के लोकल वर्ड्स होते हैं वो बोल देता हूँ। तो मुझे याद है एक बार वो महाराष्ट्र से पढ़ते हैं मैडम है नागपुर से, वो मैडम पढ़ रहे हैं तो वो बोल रहे हैं सर आप हिंदी बोला करें, हमें आपके शब्द समझ नहीं आते मारवाड़ी। तो क्यों समझ नहीं आते? क्योंकि कहीं ना कहीं आंचलिकता वाले शब्द आ जाते हैं तो उनको वो समझ नहीं आती, क्योंकि उनकी आंचलिकता अलग है। कला पक्ष क्या था? यहाँ पे छंद अलंकार वगैरह कुछ थे साहब जमाना लद गया उसका छंदों का अलंकारों का, सीधी सपाट भाषा शैली। कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई, उसके कानी कुतिया सोई, सीधे सीधे शब्दों में लिख दिया। आगे तो बहुत अच्छी अच्छी पंक्तियां सुनेंगे। मानव मूल्यों के पक्षधर, मानव मूल्य मतलब सब समान रूप से सब प्रसन्न रहे, एक से मतलब अधिक से अधिक लोग प्रसन्न रहें और अधिक से अधिक लोगों को प्रसन्न रखने के लिए हम समाज आ, समाज को प्रसन्न रखने के लिए, समाज के हर दबे कुचले वर्ग को बराबर लाने के लिए जो कुछ भी कर सके वो हमें करना चाहिए। नारी सम्मान की प्रतिष्ठा, बिल्कुल अगर ये केवल शोषक वर्ग में हमने मजदूर वर्ग पढ़ लिया, किसान वर्ग पढ़ लिया, दलित वर्ग पढ़ लिया, लेकिन उसमें नारी वर्ग भी है। जो नारी के प्रति जो सोच थी उसमें भी बदलाव लाने का ये प्रयास कर रहे थे। और ये तो आ ही गया सीधी सपाट भाषा शैली, मतलब आम जन की भाषा में इन्होंने कविताएं लिखी थी। इन्होंने कविताओं में कोई ऐसे साहित्यिक क्लिष्ट शब्द नहीं डाले थे, है ना। वो आगे डालेंगे, प्रयोगवाद जब आएगा तब वहां आगे आएंगे गद्य के प्रेत के नाम से, है ना। मुक्तक काव्य व मुक्तक छंद की प्रधानता, बिल्कुल। अब प्रबंधात्मक तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, प्रबंधात्मक तो खत्म हो चुका था छायावाद में ही, बल्कि अब तो लंबी कविता आ गई थी। अब प्रबंध का स्थान किसने ले लिया? लंबी कविताओं ने ले लिया था। तो जो अपनी जो किताब आएगी ना, किताब लगभग देखो तैयार है, लेकिन मैं पहली किताब है ना, तो मैं नहीं चाहता कि लेट भले ही हो। पिछली बार मैंने रीट और सेकंड में शिक्षण विधियों किताब तैयार कर दी थी, लेकिन मैंने निकाली नहीं, क्योंकि मैं नहीं चाहता मेरी पहली किताब में, क्योंकि कुछ नकारात्मक तत्व तो यही वेट करते हैं कि कब कमियां निकालें। तो मैं चाहता हूँ मेरी किताब में ठीक है एक दो परसेंट रह जाती है, मानवीय भूलें, फिर भी प्रयास है कि एक भी गलती ना रहे, इसलिए अभी तक प्रूफ रीडिंग जारी है और हर टॉपिक के पीछे सौ सौ क्वेश्चन डालने की और तैयारी, पीछे एग्जाम्स में आए हुए सौ सौ क्वेश्चन, इधर टॉपिक तैयार इधर पढ़ोगे। तो इतनी अच्छी किताब तैयार कर रहे हैं कि एक बार जो भी लेगा वो स्टूडेंट से, अपने साथियों से यही कहेगा किताब पढ़नी है तो ये पढ़, ऐसी किताब लानी है जिसमें हमें प्रचार करने की जरूरत नहीं पड़े, प्रचार स्टूडेंट खुद करेगा। तो वही चीज़ है, मुक्तक छंद की प्रधानता है, आम जन की भाषा, ठीक है। आइए, सामाजिक अंधविश्वास और रूढ़ियों का खंडन। बिल्कुल जो सामाजिक अंधविश्वास है, समाज में जो ऊंच नीच को लेकर जो अंधविश्वास हैं, जो रूढ़ियां हैं, उनको तोड़ने का काम अब हो चुका था। रूढ़ियों का खंडन करने, जैसे स्त्री शिक्षा को लेकर जो रूढ़ियों खंडन था, छुआछूत है ना, सामाजिक अंधविश्वास मतलब छुआछूत है कि ऐसा करोगे तो वैसा हो जाएगा, जाति प्रथा को लेकर ऊंच नीच की भावना, वो सब अब क्योंकि सबको समान देखने का पक्षपाती है प्रगतिवाद, तो वो सब अब खत्म हो रहे थे। हाँ, ये मतलब जैसा देखा वैसा वर्णन।
एकदम यूं कह सकता हूं कड़वी सच्चाई, कड़वी सच्चाई है, ठीक है। विश्व बंधुत्व, वसुधैव कुटुंबकम, सभी समान है, सबका हित, सबका साथ, सबका विकास, विश्व विश्व बंधुत्व की भावना। नवनिर्माण की लालसा। लेकिन यहां एक गड़बड़ है, ये नवनिर्माण की लालसा में क्या कर रहे हैं, इनके नवनिर्माण की लालसा में विध्वंस छिपा है। कैसे? ये एक वो तोड़ो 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 बन, ये, ये बंजर धरती फोड़ो फोड़ो फोड़ो, इस पर यानी ये कहते हैं कि पहले सब कुछ तहस नहस कर दो, फिर नए संसार का निर्माण करो, है ना। तो नवनिर्माण की लालसा में विध्वंस छपा है। कहीं ना कहीं ये क्रांति लाना चाहते हैं, समाज में उथल पुथल करना चाहते हैं, और इसी कारण से ऐसा साहित्य ज्यादा दिन चला नहीं, छोटा सा काल है। सामाजिक यथार्थवाद की अभिव्यक्ति, ये तो बात होएगी हमारी। समसामयिक समस्याओं का चित्रण, तात्काल देखो समसामयिक, उस समय देश के क्या हालात थे, देश में क्या समस्याएं मुखर थी, उन समस्याओं को लेकर ये कवि बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते थे। यानी समसामयिक समस्याएं यानी ठोस यथार्थ, उस समय जो भी देखा जैसा महसूस किया वही वर्णन करते थे। इसीलिए तो नागार्जुन ने जवाहरलाल नेहरू के सामने, है ना, आप यूट्यूब पे सर्च जरूर करना, सुनना जरूर, मतलब जो कविता है, क्योंकि ऐसी कविता आप खुद सुनो तो ही बेस्ट है। मतलब देखोगे कि वास्तव में इन कवियों का, कवियों का दम देखिए, मतलब सच्चाई की ताकत देखिए। आजकल ऐसे कवि, ऐसे कवि मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। नागार्जुन तो मैं आपको नागार्जुन आने दो, कुछ पंक्तियां सुनाऊंगा इनकी ओजस्वी पंक्तियां, और हो सकता है तो मैं यही पंक्तियां आपको सुनाऊंगा, आप देखोगे कि वास्तव में इन कवियों की ताकत क्या थी, क्योंकि ये वो थे कि ना काहे से दोस्ती ना काहे से बैर, है ना। और एक मुझे दोहा याद नहीं आ रहा, चलो बाद में। तो समसामयिक समस्याओं का चित्रण, ईश्वर, धर्म, परलोक, भाग्य संबंधी विचारों का प्रबल विरोध। बोला किस ईश्वर, ईश्वर बोला क्या है हमारा, तो कर्म ही हमारा ईश्वर है। भाई किसान रोज सुबह उठकर गायों के लिए गायों का कार्य करता है, है ना, खेत में कार्य करता है, तो उसका ईश्वर तो खेत में बसता है। एक अध्यापक का, एक विद्यार्थी का ईश्वर तो किताबों में बसता है। हम विद्या की देवी सरस्वती को प्रणाम क्यों करते हैं? क्यों हम उस देवी को किताबों में ही मानते हैं। हम जो है खेत में मिट्टी को हम सबसे उठते ही सबसे पहले धरती को प्रणाम क्यों करते हैं? क्योंकि हम मानते हैं कि यही धरती माँ जो हमें चला रही, यही धरती हमें अनाज देती है। मतलब साफ साफ है, बोला परलोक भाग्य आ, केवल किस्मत उन्हीं की नहीं होती जिनके हाथ होते हैं, किस्मत उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते। तो भाग्य में हाथ की रेखाओं में भाग्य थोड़ी होता है, भाग्य यहाँ होता है।
कर्म, यहां बस। तो इन्होंने कर्म का संदेश दिया, सबसे ऊपर जो है वो कर्म को माना, तो इसमें कोई बुराई नहीं थी, ये कोई धर्म के विरोधी नहीं थे, बल्कि इन्होंने ये कहा कि ईश्वर भी जो हमें कर्म करने की प्रेरणा देता है और हमें कर्म को ही प्रधानता देनी चाहिए, केवल भाग्य पर बैठना नहीं चाहिए कि भाई मेरी किस्मत में होगा तो मुझे मिल जाएगा, हो सकता है तेरी किस्मत में ये हो कि तू पहले इतनी मेहनत कर तो तुझे मिलेगा। यही चीज होती है। तो ईश्वर, धर्म, परलोक, भाग्य संबंधी विचारों का प्रबल विरोध। ठीक है, अब देखते हैं थोड़ा छायावाद और प्रगतिवाद में अंतर क्या है, क्या है इन दोनों में अलग। तो आप देखिए, छायावाद में जो काव्य लिखा गया वो ये थोड़ा मिक्स हो गया दोस्तों, स्वांत सुखाय। छायावाद में जो कार्य लिखा गया वो काव्य ऐसा था जिसको खुद को पढ़ने में आनंद आ रहा है, भाई बस मजा आ रहा है। जो कविताएं पढ़ी, आंसू पढ़ा, है ना, राम की शक्ति पूजा पढ़ी, सरोज स्मृति पढ़ी, खुद को आनंद आ रहा है, बस ऐसा ही साहित्य लिखते थे। प्रगतिवादी जो साहित्य लिखते थे, बहुजन हिताय बहुजन सिखाय, जनता के दुख दर्दों को ठोस यथार्थ को सामने रखने वाला काव्य लिखा, आत्मानुभूति वाला नहीं लिखा। इनकी भावना व्यक्तिक थी, खुद से, खुद से संबंधित, है ना। आप पेट भर गया उसके बाद फूटे सारों के। इनकी भावना सामाजिक, सब समाज एक साथ आगे बढ़े, एक व्यक्ति ही आगे नहीं बढ़े, पूरा समाज एक साथ आगे बढ़े। छायावाद में कल्पना की प्रधानता थी, बिल्कुल वो कवि कल्पना और विरह में ही खोए रहते थे, जबकि ये ठोस यथार्थ, मैंने क्या कहा, वास्तविकता की प्रधानता थी। कल्पनाओं से पेट नहीं भरता, वास्तविकता सामने रखनी पड़ेगी, तब जाकर सुधार होगा। हरिवंश राय बच्चन कहते हैं, मैं जग जीवन का भार लिए फिरता हूं, फिर भी जीवन में प्यार लिए फिरता हूं, जग झूम झुके लहराए, जग झूम झुके लहराए, है ना, वो जग झूम झुके लहराए, मैं अपने अपने मन का, सॉरी पंक्ति है, मैं सपनों का संसार लिए फिरता हूं। एक पंक्ति और है, मुझे याद नहीं आ रही। हाँ, मैं और और जग और कहां का नाता, मैं बना बना कितने जग रोज मिटाता, जग जिस पृथ्वी को जोड़ा करता वैभव, मैं प्रति पग से उस पृथ्वी को ठुकराता, है ना। तो मैं और और जग और कहां का नाता, मैं बना बना कितने जग रोज मिटाता, जग जिस पृथ्वी पर जोड़ा करता वैभव, मैं प्रतिपग से उस पृथ्वी को ठुकरा। तो कब वो तो कहता है मैं अपने सपनों का संसार लिए फिरता हूं, मैं अपनी कल्पनाओं का संसार लिए फिरता हूं, तुम इस संसार में मस्त रहो, मैं अपनी कल्पनाओं के संसार में मस्त रहता हूं, मैं रोज एक नया संसार बनाता हूं, रोज उसे तोड़ता हूं, पसंद नहीं आया दूसरा बनाएंगे। वो कल्पना में मस्त हैं। ये कहते हैं फालतू बकवासबाजी करने की जरूरत नहीं है, वास्तविकता में लोग दीन दुखी बैठे हैं, उन पर अत्याचार हो रहा है, उनको एक दो टाइम का खाना नहीं मिल रहा है, इनकी समस्याओं को दूर करने के लिए इनके मुद्दों को सामने लाना पड़ेगा, तब जाकर इनकी समस्याएं दूर होगी।
तो बात यह है कि ये ठोस यथार्थ पर जोर देते हैं, वो कल्पना पर। ये कहते हैं व्यक्तिक भावना छायावादी, ये कहते हैं नहीं सामाजिक भावना, ये कहते हैं कि ऐसा साहित्य लिखो पढ़कर आनंद आ जाए, बस ऐसा ही साहित्य लिखो, है ना। ये कहता है नहीं, ऐसा साहित्य लिखो जो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय हो। तो इस प्रकार से प्रगतिवाद की शुरुआत है। तो आपको एक रूपरेखा मिल जाती है बड़ी बड़ी कि अब हम आगे जो पढ़ेंगे वो किस टाइप के कवि पढ़ेंगे, उनके साहित्य में क्या-क्या बातें होंगी, कितना ओज होगा, वो सारी चीज़ें आप एक रूपरेखा तैयार होती है पहली क्लास में। तो आज की क्लास में भी एक रूपरेखा तैयार हुई है और उम्मीद करता हूँ आपको सुनकर अच्छा लगा होगा, कुछ समझ में भी आया होगा जितना मैं समझा सकता हूँ, और इसका फ़ायदा तो होगा ही होगा। 1935 में कहाँ पर हुई, 1936 में कहाँ पर हुई, अध्यक्षता किसने की थी, ये सारी चीज़ें होंगी। पहली बार प्रगतिवाद शब्द का प्रयोग किसने किया था, है ना, साम्यवाद का पोषक और पूंजीवाद का शत्रु, ये बात किसने कही थी, ये साहित्यिक अभिव्यक्ति है समाजवाद की, ये बात किसने कही थी, है ना। और ढाक के तीन पात जो है किन कवियों को कहा जाता है, किसने कहा था, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई, इनको रिवीजन करना है। कल की क्लास बहुत ज़बरदस्त होगी। बाई चांस कभी क्लास नहीं आती है, हो सकता है कल भी नहीं आए क्लास, हालांकि आएगी ऐसा प्रयास है, लेकिन नहीं आए तो आप Telegram ज़रूर देख लिया करें, Telegram पे आपको सूचना मिल जाएगी। अधिकतम 9 बजे तक ज़रूर वेट करें, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।